हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी बच्चों को बीबीएम यूनिवर्सिटी में FYUP Semester 1 और Semester 2 AEC Hindi का आज है हमारा लेक्चर नंबर थर्ड है, जहां पे आप सभी बच्चों को टॉपिक में जो बेसिकली पल्लवन हो गया, संप्रेषण हो गया या संक्षेपण जो है सिलेबस में है बेसिकली, क्योंकि पिछले वीडियो में हमने आप सभी बच्चों को जो ग्रामर पार्ट है यानी व्याकरण में से जो पर्यायवाची शब्द, अनेकार्थी शब्द, ये सब हमने कंप्लीट करा दिया था। तो दो लेक्चर हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट के साथ अपडेट कर दिया गया है, जाके उन वीडियोस को देख लीजिएगा। तो आप सभी बच्चों को सेमेस्टर 1 और Semester 2 में देखिए, क्योंकि दोनों का सिलेबस सेम है, ऑब्वियसली बात है, तो आप सभी बच्चों को जो भी पेपर में सवाल आएगा वो पूरा पूरी क्लियर हो जाएगा। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। क्या है सबसे हम लोग जानते हैं पल्लवन क्या होता है। अगर इसे इंग्लिश में कहा जाए तो एम्पलीफिकेशन के नाम से आप इसे डिनोट कर सकते हैं, या फिर इंग्लिश में तो काम नहीं है, मैं आपको डायरेक्ट हिंदी में लेकर चलता हूँ। क्या होता है देखिए, किसी भी क्या कर सकते हैं अगर हम लोग सुसंगठित या क्या है सुगठित एवं जो भी हमारे पास गुम्फित विचार हो गए हमारे, या अगर कहा जाए हमारे जो भाव है यानी हमारे जो बात विचार या जो भी रहते हैं उनको अगर हम विस्तार पूर्वक किसी को कहते हैं तो ये क्या कहलाता है, बेसिकली पल्लवन कहलाता है। और इंग्लिश में कहा जाए एम्प्लीफिकेशन मतलब ये होता है कि चीज को बढ़ा देना यानी बढ़ा चढ़ा कर दिखाना। तो इस प्रकार हम लोग पल्लवन को एम्प्लीफिकेशन के टर्म में समझ सकते हैं। अगर लिखा जाए यहाँ से परिभाषा समझने की कोशिश करें, कम से कम शब्दों अथवा एक वाक्य में कहे अथवा लिखे गए भावों और विचारों में इतनी स्पष्टता नहीं होती। यानी अगर आपको कोई वर्ड दे दे, जैसे मान के चलते हैं कि वो अमीर है, इससे आप उसको जज कर सकते हैं कि चलिए वो एक प्रकार से उसके पास पैसा होगा, लेकिन अगर और भी दिमाग लाएं तो इसके लिए आपको कम से कम बहुत से शब्दों का इस्तेमाल करना पड़ेगा। इसी के तहत देखिए बताया हुआ हमारे पास है कि एक सधे लेखक का बड़ा गुण यह होता है कि वो कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक बातें लिखता है, यानी कम शब्दों का क्या करेगा लेकिन उससे अधिक से अधिक बातें वो लिख सकता है। और अंग्रेजी में इसे बेकॉन और हिंदी में कह सकते हैं जो पंडित हमारे रामचंद्र शुक्ल, ऐसे ही क्या है एक प्रकार के गद्य लेखक थे। कविता में तो इस प्रकार के लेखक जो कह सकते हैं लेखन की गुंजाइश अधिक हो, जैसे आपको मालूम होगा कविता में देखिए बहुत सारी चीज रहता है, छोटा सा पंक्ति रहता है लेकिन उसमें भावार्थ बहुत सारा रहता है। जैसे यहाँ बताया हुआ किंतु जब गागर में सागर, जैसे बताया गया जैसी चेष्टा की जाती है तब उसमें साधारण लोगों के लिए अर्थ की स्पष्टता यहाँ पर नहीं रह जाती। ऐसी स्थिति में क्या बताई जा रही है कि जब भी विचार अथवा भाव के तार तार को अलग कर या कह सकते हैं अलग कर तारतम्य के साथ समझने के लिए कुशल व्याख्याता की आवश्यकता पड़ती है। इतना ही नहीं, हिंदी में कहा जाए ऐसी हजारों हमारे पास सूक्तियां हैं और कहावतें प्रचलित है जिनके ऊपर यहाँ या जगह जिनके अर्थ जो है ऊपर से तो स्पष्ट नहीं होते, लेकिन इनका अगर हम अर्थ विस्तार पूर्वक करें तो इनके भावों को हम लोग स्पष्ट कर सकते हैं। जैसे कि बताया हुआ यहाँ पर लेखन की इस क्रिया को हिंदी में क्या कहते हैं हम लोग पल्लवन कहते हैं, और अंग्रेजी वर्णमाला या शब्दावली कहें तो मिनिएचर एसे के रूप में हम लोग जान सकते हैं, और हिंदी में लघु निबंध आप इसे कह दीजिए। तो भैया नाम एक ही चीज का है, बस समझने का पर्याय अलग अलग आपका हो सकता है। इसमें मूल वाक्यों में आए जो हमारे विचार सूत्र को सही सही अर्थ में यहाँ पर हमारे पास पकड़ने की चेष्टा की जाती है। यहाँ यह देखा जाता है कि जो छात्र है या व्याख्याता से किसी गंभीर तथ्य को कितनी बारीकी से और गहराई से उतर कर समझा जाता है और अपनी भाषा में वो इसे कितना दूर तक सुस्पष्ट कर सकता है। यानी कोई अगर चीज कही गई है तो आप उसे समझकर कितने अच्छे से लोगों को समझा सकते हैं, ये डिपेंड करता है लेखक को कितनी गंभीर से समझ के, या लेखक या छात्र छात्रा जो भी है वो उनको समझ के समझा सकता है। अब पल्लवन की देखिए यहाँ व्याख्या और साथ साथ हम लोग यहाँ भावार्थ समझने की कोशिश करेंगे। देखिए पल्लवन, व्याख्या और भावार्थ कि जो हमारे पास तात्विक अंतर को समझ लेना हमें चाहिए। पल्लवन और व्याख्या दोनों में सन्निहित जो भाव होते अथवा विचार का क्या होता है, विस्तार होता है। किंतु पल्लवन जो होता है हमारे पास, पल्लवन है तो हम अपने लिए मातृभाषा भी होती है और इसी के तहत बताया हुआ है, किंतु भाषा या किसी की जो मातृभाषा होती है को बुरा मानना या समझना यह मनुष्यता नहीं होती, यह विद्या प्रेम नहीं बल्कि संकीर्णता और नीचता है। फिर अगर हर भाषा का अपना साहित्य होता है और साहित्य जो होता है वो मानव मात्र के प्रेम की वस्तु होती है। संसार के कोने कोने में अनगिनत भाषाएं बोली प्रचलित है, लिखी जाती है, जिसकी अपनी प्रकृति होती है और अपने ही उच्चारण होते हैं। ये सारी जो हमारी भाषा है वो सीखी जा सकती है। हजारों विद्यार्थी विदेशी भाषा या दूसरे की भाषाओं को अध्ययन करते हैं ताकि उनके साहित्य का ज्ञान आसानी से क्या प्राप्त किया जा सके। हर भाषा के साहित्य की अपनी एक विशिष्टता होती है, उस विशिष्टता से किसी भी देश की जो कह सकते हैं मानसिक अवधारणा या विलक्षणता है वो रहती है, हमें पता चलती है। इन सारी बातों को जानकारी के लिए विदेशी भाषाओं का अध्ययन करना जरूरी होता है। यह कोई बुरी बात तो नहीं है, अनेक भाषाओं का ज्ञान होना आवश्यक है, क्योंकि इससे जो होती है हमारी मानवीय दृष्टि जो होती है वो व्यापक रूप से विचार हमारे उदार होते हैं और अंतर्राष्ट्रीय जो संबंध होते हैं वो हमारे दृढ़ होते चले जाते हैं। इसलिए विदेशी भाषा या दूसरे भाषाओं का विद्यार्थी होना ये कोई गलत बात यहाँ पर नहीं है। लेकिन बताया हुआ हमारे पास यहाँ पर, लेकिन विदेशी भाषाओं या दूसरों की भाषाओं को यहाँ पर पढ़ने के लिए हमारे पास कुछ कंडीशन बताए गए हैं कि यहाँ पर आप सभी को अगर हमें विदेशी भाषा या दूसरे की भाषा पढ़ने के लिए पहले हमें अपनी राष्ट्रभाषा और मातृभाषा का जो ज्ञान है वो नितांत आवश्यक है। अपने भाषा में हमारे पास हृदय बोलता है और इससे हमारी माँ की ममता, राष्ट्रीय संबंधों का जो माधुर्य भाव है और अपने को जानने पहचानने की जो सरलता रहती है वो आराम से रहती है। अपनी भाषा में हमारा अपनापन भी रहता है और इसके लिए हमें विशेष श्रम नहीं करना पड़ता है, व्यर्थ की माथापेची भी नहीं करनी पड़ती और समय भी साथ साथ यहाँ हमारा बर्बाद नहीं होता है। हिंदी हमारी मातृभाषा है, इसके लिए इसके लिए इसे हम कह सकते हैं हमारे पास, इसके लिए व्यवहार में हमें इतनी सहजता यहाँ पर या कह सकते हैं और सुविधा का बोध नहीं होता, उतनी सहजता और सुविधा का बोध विदेशी भाषाओं में नहीं होता। कारण यही है हमारे पास कि हिंदी हम घर बाहर सभी जगह बोलते हैं, इसी से हम अपने मन के जो भी हमारे बात सोचते हैं वो हम दूसरे सामने कह सकते हैं, व्यक्त भी करते हैं, लेकिन विदेशी भाषा का हम लोग इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसलिए यह तरह, इसलिए हर तरह की शिक्षा का जो माध्यम होता है, चाहे वो अन्य किसी भाषा की शिक्षा हो या कला कारीगरों की, अगर हम कोई विदेशी भाषा सीखते हैं तो हमें अपनी मातृभाषा और साथ साथ राष्ट्रभाषा के माध्यम में समझ आने चाहिए। इसलिए जब हम किसी दूसरी भाषा सीखते हैं तो मातृभाषा के मन में जो हम सोचते हैं वो उसी का अनुवाद होता है, इसलिए इसके बिना हम रह नहीं सकते। यह हमारे दैनिक जीवन के साथ घुली मिली है, जैसे दूध में पानी घुला रहता है उसी तरह मातृभाषा में भी हमारी माँ का संस्कार, उसका प्यार और मिठास है। अतः अपनी भाषा जो है वो सर्वोपरि है। भाषा के अध्ययन में इसी का सर्वोच्च जो स्थान है वो हमेशा बना रहता है। यही कारण है कि सभी जो सभ्य देश है उनमें शिक्षा में मातृभाषा के माध्यम से हमेशा दिया जाता है। जैसे हमारे भारत के अगर कहा जाए मातृभाषा या फिर मोस्टली भाषा बोली जाती है वो हिंदी है। हिंदी क्या है, लोगों एक ऐसी भाषा है जिसके थ्रू लोग आराम से बात विचार अपने मन के भाव को सामने रखते हैं ताकि सब लोग भी समझते हैं इस भाषा को। ठीक है, अगला हमारे बताया हुआ है कि विदेशी भाषा सीखी जा सकती है पर वो अपने कभी नहीं हो सकती, वो मस्तिष्क की वस्तु हो सकती है, हृदय के हृदय की जो हमारी वाणी है वो कभी भी नहीं हो सकती है। उसमें माँ की ममता, पिता का प्यार, पड़ोसियों का स्नेह और हमारे मन या हमारे देश का दर्द उसमें नहीं हो सकता। आज अंग्रेज हम पर जबरदस्ती लदी है अंग्रेजी, क्योंकि हम लोग सीखने कह सकते हैं, हमें अगर इंटरनेशनल रिलेशन अच्छे रखने हैं तो हमें सीखना पड़ता है। फल यह है कि लाखों विद्यार्थी अंग्रेजी में फेल हो रहे हैं। लादी गई कोई भी जो भी विदेशी भाषा समाज और देश के स्वाभाविक कह सकते हैं विकास में यह हमेशा बाधक सिद्ध होती है। फिर भाषा तो अन्य विद्यार्थियों को जानने का एक कह सकते हैं माध्यम होता है, अपने भाव प्रकट करने का एक जरिया है। बचपन की जानी समझी मातृभाषा को अपनी पढ़ाई लिखाई या काम कारोबार का माध्यम ना बनाकर अंग्रेजी को यहाँ पर बताया हुआ, अंग्रेजी को बनाने में, अंग्रेजी सीखने में हमें 10-12 वर्ष लगभग बीत जाते हैं। आज अंग्रेजी को माध्यम रखने के लिए देश के हर विद्यार्थी यानी इस देश के लगभग 10 से 12 वर्ष बर्बाद हो रहे हैं। क्या इस बर्बादी का को भी देशभक्ति में गिना जाए? आप खुद इसमें विचार अपने रखना चाहे तो यहाँ पर रख सकते हैं। ठीक है, ठीक है, संक्षेपण, इसे अगर इंग्लिश में कहा जाए या फिर मेरे भाषा में कहा जाए तो भाई कंक्लूजन लिख सकते हैं। ठीक है, अब क्यों कंक्लूजन बोल रहा हूँ, क्योंकि आपके पास कोई घटना घटित हुई होगी, कुछ समझ में आया होगा, उसे आप क्या कर सकते हैं अपने हिसाब से बात निकलते हैं कि निष्कर्ष निकला हमारे पर, तो आप उसे संक्षेप में बता के निपट सकते हैं। तो संक्षेपण यहाँ परिभाषा को यहाँ दिया हुआ है, पेपर पूछा जा सकता है कि संक्षेपण क्या होता है। तो किसी भी हमारे पास जो विस्तृत विवरण है, कह सकते हैं सविस्तार हमारे पास कोई व्याख्या है, कोई वक्तव्य है, कोई पत्र व्यवहार है, या फिर लेख के तथ्य और निर्देशों में ऐसे संयोजन को, मतलब इस प्रकार से आप उसे अरेंज करिए, समझाइए, उसे हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, संक्षेपण कहते हैं। जिसमें हमारे पास अप्रासंगिक, असंबंध, पुनरावृत्त, अनावश्यक बातों का हम त्याग करें और जो भी जरूरी बातें या उपयोगी तथा मूल तथ्य हैं उनको हम प्रभावपूर्ण इस्तेमाल करके उनका संक्षिप्त संकलन करें, और यही हमारे पास क्या कहलाता है, संक्षेपण कहलाता है। अब इस परिभाषा से देखिए आपको क्या समझ में आएगा। इस परिभाषा में कहा जाए या परिभाषा के अनुसार संक्षेपण एक स्वतःपूर्ण रचना है, उसे पढ़ लेने के बाद मूल संदर्भ पढ़ने का आवश्यकता नहीं। जैसे आप बचपन में अपने एक कह सकते हैं शेर और चूहे कहानी समझी होगी, शेर ने चूहे ने बेसिकली क्या किया होगा, शेर को तंग किया था, आपने पढ़ा होगा नहीं, उसे आप शॉर्ट में कहाँ समझाया जाए तो आप क्या समझते हैं, या फिर दो बैलों की कथा निकल के समझ बचपन पढ़ी होगी क्लास नाइन्थ में प्रेमचंद वाला चैप्टर, ठीक है। तो आप इससे क्या सीखते हैं, तो एक मूल निष्कर्ष हम लोग निकालते हैं ना, जिससे आपको पूरा कहानी पढ़ने समझ नहीं पड़ता है, वही हमारे पास क्या कहलाता है, संक्षेपण कहलाता है। सामान्यतः संक्षेपण में लंबे चौड़े विवरण, पत्राचार आदि की सारी बातों को अत्यंत संक्षिप्त और क्रमबद्ध रूप में हम क्या कर सकते हैं, रखा जाता है। इसमें हम कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक विचार, भावों और तथ्यों को प्रस्तुत करते हैं। वस्तुतः संक्षेपण किसी बड़े ग्रंथ का संक्षिप्त संस्करण, बड़ी मूर्ति का लघु अंकन और बड़े चित्र का छोटा चित्रण है। इसमें मूल का कोई भी आवश्यक बात छूटने नहीं पाता है। अनावश्यक बातें का छांट निकाल दी जाए तो मूल बातें हम इसे रख सकते हैं और यह काम सरल नहीं होता। इसके लिए हमें क्या निरंतर कह सकते हैं अभ्यास की आवश्यकता पड़ती है। अगर देखिए अगला सवाल पूछा सकता है कि संक्षेपण के गुण बताइए, तो आप क्या लिखिएगा, तो आपको आना चाहिए ना भाई पेपर में सवाल, तो इस प्रकार पेपर बना के लिखना पड़ेगा। संक्षेपण का देखिए कुछ गुण बताया हुआ है। यह क्या है, मानसिक प्रशिक्षण है, मानसिक व्यायाम भी कह सकते हैं। उत्कृष्ट संक्षेपण के कुछ निम्नलिखित गुण है, जिससे पूर्णता संक्षेपण वो स्वतः क्या होना चाहिए, पूर्ण होना चाहिए। संक्षेपण करते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि उसमें कोई भी महत्वपूर्ण बात ये छूट तो नहीं रह गई है। आवश्यक और अनावश्यक जो भी अंशों का कैसे जो चुनाव है वो खूब सोच समझ के हमें उसमें करना चाहिए। यह अभ्यास ही हमें संभव बनाता है। संक्षेपण उतनी ही बातें लिखी जाए जो मूल अवतरण या संदर्भ में हो, और अपने से अपने से लिख के कोई बड़ा चढ़ा कर नहीं लिखना पड़ता भाई, जितना आता है उसमें लिखो। मूल में जिस विषय या विचार पर जितना जोर दिया गया उसे उसी अनुपात में संक्षिप्त रूप में लिखा जाना चाहिए। ऐसा ना हो कि कुछ विस्तार से लिख आप चुके हैं और कुछ कम। संक्षेपण व्याख्या, आशय, भावार्थ आदि से बिल्कुल क्या होता है यहाँ पर भिन्न होता है। अब देखिए हमारे पास क्या है, संक्षिप्तता बताया हुआ है। संक्षिप्तता संप्रेषण का ही क्या होता है, प्रधान गुण है। यद्यपि इसके आकार का निर्धारण और नियमन तो असंभव संभव नहीं है, तथा या कहा जाए तथापि संक्षेपण की सामान्यता जो मूल का तृतीयांश होना चाहिए। इसमें अर्थ, विशेषण, दृष्टांत, उदाहरण, व्याख्या और वर्णन आदि होने चाहिए। लंबे लंबे शब्दों और कह सकते हैं वाक्यों के स्थान पर सामासिक चिन्ह लगाकर उन्हें छोटा बनाना चाहिए। यदि शब्द संख्या निर्धारित हो तो संक्षेपण उसी सीमा में होना चाहिए, किंतु इस बात का ध्यान अवश्य रखा जाए कि मूल की कोई भी जो बिंदु मूल बिंदु है वो कभी छूटना नहीं चाहिए। अगला पॉइंट है स्पष्टता, यानी क्या होना चाहिए, संक्षेपण की जो अर्थ व्यंजना होनी चाहिए वो स्पष्ट होनी चाहिए। ये बेसिक कंडीशन इसका। मूल अवधारणा या कहा जाए मूल अवतरण का संक्षेपण ऐसा लिखा जाए जिससे पढ़ने से हमें क्या हो जाए, मूल संदर्भ का अर्थ पूर्णता समझ में और सरलता से स्पष्ट हो जाए कि क्या कहा गया। ऐसा ना हो कि संक्षेपण का अर्थ स्पष्ट करने के लिए मूल जो संदर्भ में कोई पढ़ना पड़े, इसलिए स्पष्ट है कि पूरी सावधानी यहाँ पर हमें बरतने की आवश्यकता पड़ती है। संक्षेपक यानी जो प्रीसेसिस राइटर होते हैं उनको यह बात याद रखनी चाहिए कि संक्षेपण के पाठक के सामने मूल जो संदर्भ वो नहीं रहता है, इसलिए उसमें संक्षेपण जो कुछ लिखा जाए वो बिल्कुल क्या हो, स्पष्ट हो। फिर हमारे पास भाषा की उसमें क्या होनी चाहिए, सरलता होनी चाहिए। संक्षेपण के लिए बहुत जरूरी है कि उसकी भाषा में क्या होना सरल और परिष्कृत हो।
जो भी क्लिष्ट और सामासु बहुल भाषा का प्रयोग नहीं होना चाहिए। भाषा को किसी हालत में अंकित नहीं होना चाहिए। जो कुछ लिखा जाए वो साफ साफ हो, अच्छी तरीके से कह सकती है, उसमें किसी तरह का चमत्कार या घूम फिराव का कोई भी बात स्पष्ट ना हो। इसलिए संक्षेपण की भाषा सुस्पष्ट और आडंबरहीन होनी चाहिए तथा उसमें सरलता आ सके। अगला पॉइंट है यहाँ पर शुद्धता। संक्षेपण में यहाँ बताया हुआ है कि संक्षेपण में भाव और भाषा की शुद्धता होनी चाहिए। शुद्धता से हमारा मतलब यह है कि संक्षेपण में वे ही तथ्य तथा विषय लिखे जाएं जो मूल संदर्भ में ना हो। कोई भी बात अगर अशुद्ध, अस्पष्ट या ऐसी ना हो जिसके अलग-अलग अर्थ निकाले जा सके, जिसमें मूल के आशय को विकृत या परिवर्तित करने का अधिकार नहीं होता और ना ही अपनी और किसी तरह का टीका टिप्पणी इसमें होनी चाहिए। तथा यहाँ पर कहा जाए भाषा जो है व्याकरण उचित होनी चाहिए तथा यहाँ पर टेलीग्राफिक नहीं होनी चाहिए। पांचवा पॉइंट है प्रभाव और यहाँ पर क्रमबद्धता। क्या है प्रभाव क्रमबद्धता, ये जानने की कोशिश करते हैं। संक्षेपण में जो भाव और भाषा का जो प्रभाव है एक आवश्यक गुण है। यहाँ बताया हुआ है कि भाषा क्रमबद्ध हो और साथ साथ भाषा क्या हो, प्रभावपूर्ण होनी चाहिए। क्रम और प्रभाव के संतुलन से ही संक्षेपण का स्वरूप जो निकलता है, वाक्य सुसंबंध और गठित हो। प्रभाव बना रखने के लिए व्याकरण में या कहा जाए वाक्य रचना के जहाँ तहाँ अतः अतएव तथापि जैसे शब्दों का प्रयोग यहाँ किया जा सकता है। एक भाव दूसरे भाव से क्या होने संबंध होने चाहिए, उसमें तार्किक तार्किकता क्रमबद्धता रहनी चाहिए। इसके लिए कुछ बताया हुआ हमारे पास है। अगला हमारे पास है संक्षिप्तता के नियम बताइए या फिर संक्षेपण के नियम बताइए। तो संक्षेपण के नियम इस प्रकार से यहाँ पर कुछ लिखे गए हैं। जैसा पहले हमारे पास पॉइंट वाइज करके लिखा हुआ था, आप लिखना चाहें तो पहला पॉइंट हमारे पास इस प्रकार से दिया हुआ है। पहला है संक्षेपण में समानार्थी शब्दों को, यानी जो सेम मीनिंग वाले वर्ड है उनको आप क्या कर सकते हैं, चाहे तो हटा सकते हैं, ठीक है। जैसे लिखा हुआ है कि आप एक ही भाव तथा विचार को बार बार दोहराते हैं, उसे पुनरुक्ति दोष कहा जाता है। अंग्रेज अंग्रेजी में से वर्बोसिटी कहते हैं। उदाहरण था जैसे आज़ादी, स्वतंत्रता, स्वाधीनता, स्वतंत्रता कहते हैं स्वतंत्रता और मुक्ति, ये सब एक ही टाइप का वर्ड है। यहाँ आज़ादी के लिए अनेक समानार्थी शब्दों का प्रयोग हुआ है। भाषा में हमें क्या करना है, प्रभाव जताने के लिए वक्ता इस प्रकार की शैली का सहारा लेता है। संक्षेपण में ऐसे शब्दों को उतना हटा के ऐसे लिख देना चाहिए जैसे आज़ादी मुक्ति का दूसरा नाम है। तो हमें एक कम से कम शब्दों में क्या करना चाहिए, वहां से उसकी स्पष्टता या फिर कह सकते हैं लेख निकलता है। अगला हमारे पास पुनः जो पुनरुक्ति दोष होता है उस शब्दों में नहीं, भावों अथवा विचारों में भी होता है। कभी कभी एक ही वाक्य एक ही बात का विभिन्न रूपों में लिख दिया जाता है। उदाहरण के लिए कहा गया है कि रंगमंच पर जो कलाकार है क्रमशः एक एक करके आए, इस जो वाक्य में है एक एक करने का जो भाव है वो बार बार रिपीट होता है, दोनों का एक ही अर्थ है, इसलिए ऐसे शब्दों को हटा देना चाहिए। अंग्रेजी में इस दोष को क्या कहता है, टोटोलॉजी के नाम से जाना जाता है। और आप मैथ में भी इस चीज़ को देखिए जरूर पढ़िएगा, ठीक है, चिंता मत करिए, आपको मैथ में टॉपिक पढ़ना है। अगर बोले अंत में संक्षेपण में प्रयुक्त शब्दों की संख्या हमें क्या करना लिख देनी चाहिए कि लास्ट में कितना वर्ड बार बार रिपीट हो रहा है। जैसे निष्कर्ष हमारे पास बताया हुआ है, सारांश ये है यहाँ पर तो यहाँ पर सारांश बताया हुआ है, यहाँ पर यह निष्कर्ष बताया हुआ है कि संक्षेपण की जो लेखन विधि, सारांश, भावार्थ, आशय, मुख्यार्थ, ये सभी सब बिल्कुल भिन्न है। जिस संदर्भ का संक्षेपण लिखना है उसे सावधानी से पढ़ लिया जाए और उसकी भावार्थ तथा विषय को अच्छी तरीके से या समझने की चेष्टा की जाए। संभव है कि एक बार पढ़ने से कुछ भाव स्पष्ट न हो, अतः उसे दोबारा या तिबारा हम पढ़ सकते हैं और उसके महत्वपूर्ण अंशों को रेखांकित किया जा सकता है। अब इन महत्वपूर्ण अंशों के आधार पर हम संचित प्रारूप ड्राफ्ट तैयार कर सकते हैं और इसे सामान्यतः मूल बिंदु की एक तिहाई के बराबर होना चाहिए। यदि कहीं पर कुछ अस्पष्टता रह जाए तो तीसरी बार इस दृष्टि से मूल प्रारूप पढ़ा जाए कि कहीं भूल से कोई आवश्यक बात छूट ना जाए और अंतिम रूप में जब हम संक्षेपण तैयार हो जाए तब उसका एक उपयोग किंतु छोटा सा शीर्षक भी दिया जाए ताकि समझ जो भी संक्षेपण को एक प्रकार फिर से पढ़ लिया जाए और हमें वो पूरा पूरा समझ में आए कि किस बारे में घटना बताई गई है। अब संक्षेपण के कुछ आवश्यक निर्देश है, अगर आप पढ़ना चाहें तो ये पढ़ सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से ये पेपर में आने वाला नहीं है तो आप इसे मत लिखिएगा। जो मुझे लगता है मैं आपको वही करवाऊंगा, इस बार बार वो कर सकते हैं। ये देखिए फिर से हमारा रिपीट हो गया, तो इसे आपको पढ़ने का आवश्यकता नहीं है। संक्षेपण के देखिए बताया हुआ है, ठीक है, तो ये पॉइंट भी आपके लिए काम करनी है। डायरेक्ट नरेशन आप लोग पढ़े हुए नरेशन तो पढ़े होंगे, ठीक है। तो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हाँ ये वाला आपके पास देखिए आता है, संक्षेपण के विषयगत नियम आप चाहे लिखना चाहे तो लिख सकते हैं, या फिर ये हमारे पास आगा पेपर, लेकिन देखिए जो पेपर में आएगा जिस संक्षेपण पूछा जाएगा तो निष्कर्ष होता है। अब निष्कर्ष मतलब क्या होता है पता है, कहानी में आपको कोई चीज पूछेगा आप उसे बना के लिख सकते हैं। तो अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो भाई Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर सारा का सारा पीडीएफ मिल जाएगा, उसके लिए दिक्कत नहीं है। तो लेकिन ये अगर आपको देखना रहेगा तो अगर बोलिएगा तो भाई मैं समझा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। संक्षेप, संक्षेपण के विषयगत नियम और जो हमारे पास कह सकते हैं शैलीगत नियम होते हैं वो यहाँ पर आपको दिखेगा। तो आप वीडियो पॉज कर लीजिए। ये टॉपिक भी आपका समाप्त होता है। अब बचा हुआ नेक्स्ट शायद मे बी दो वीडियोज आएगा, एक आपका लिंग निर्णय बाकी रहेगा, एक आपका जो संप्रेषण है टॉपिक में वो भी आपका पेपर में आता है सवाल, ठीक है, तो वो भी हम आपको नेक्स्ट वीडियो में जरूर कंप्लीट करा देंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को आप लोग शेयर कर दीजिएगा, फेसबुक, व्हाट्सएप, Telegram जहाँ भी अपने दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय।